Hello students, welcome to my YouTube channel Chhavi Academy Maths for All. आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे CLASS 11th के चैप्टर नंबर 3 trigonometric functions की एक्सरसाइज 3.1। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 3.1 के क्वेश्चन नंबर 3 एंड क्वेश्चन नंबर 4 को सॉल्व करेंगे और जो क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 है वो हम लास्ट वीडियो में सॉल्व कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए let's start.
Question number 3, a wheel makes 360 revolutions in 1 minute. Through how many radians does it turn in 1 second? तो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन के अंदर हमें क्या-क्या गिवन है? एक व्हील गिवन है जो 360 रेवोल्यूशंस कंप्लीट करती है 1 मिनट में। तो ये चीज़ हमें गिवन है और हमें क्या निकालना है? How many radians does it turn in 1 second, यानी कि वो व्हील 1 सेकेंड में कितना एंगल रेडियंस में कवर करती है, तो हमें ये निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो भी चीज़ हमें गिवन होती है हम सबसे पहले उसे लिखते हैं। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि number of revolution in 1 minute this is given as 360। Next हम क्या करेंगे, 1 मिनट को रिप्लेस कर देंगे 60 सेकेंड से। हम मिनट की यूनिट को सेकंड्स में क्यों कन्वर्ट कर रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चन में हमें पूछा गया है कि जो व्हील है वो कितने एंगल से टर्न होता है 1 सेकंड में। तो यहाँ पे हमें जो आंसर है वो 1 सेकंड में निकालना है, तो इसीलिए हम सबसे पहले मिनट्स को सेकंड्स में चेंज करेंगे। तो नेक्स्ट हम लिख देंगे number of revolutions in 60 seconds. 1 minute की जगह पे हम लिख सकते हैं 60 seconds, because 1 minute is equal to 60 seconds. So this will be same as 360. तो अब हमारे पास क्या आ गया, 60 सेकेंड्स में जो रेवोल्यूशंस है वो कितने रेवोल्यूशंस है, 360। तो अगर 60 सेकेंड्स में 360 रेवोल्यूशंस होते हैं तो 1 सेकेंड में कितने रेवोल्यूशंस हो जाएंगे, हम क्या करेंगे 60 से डिवाइड कर देंगे। So it will be 360 divided by 60। तो ये चीज़ भी हम यहाँ पर लिख लेते हैं, number of revolutions in 1 second is equal to 360 divided by 60, so this is equal to 6। तो हमारे पास क्या आ गया, जो वो व्हील है 1 सेकेंड में 6 रेवोल्यूशंस कंप्लीट कर लेती है। ना स्टूडेंट्स, अब ध्यान से सुनना, जब एक व्हील एक रेवोल्यूशन को ऐसे कंप्लीट करती है तो वो कितने डिग्री एंगल से रोटेट होती है, वो एंगल क्या होता है, 360 डिग्री। एक कंप्लीट जो सर्कल का एंगल होता है वो क्या होता है, 360 डिग्री। और 360 डिग्री किसके इक्वल होता है, 2 पाई रेडियंस के इक्वल होता है। तो यानी कि हम लिख सकते हैं जो एंगल होता है रेडियंस में, angle in radians in one complete revolution, वो किसके इक्वल होता है, 2 पाई रेडियंस के इक्वल होता है। So this is equal to 2 pi.
तो वन रेवोल्यूशन के अंदर टू पाई रेडियंस का एंगल कवर होता है। तो ऐसे ही सिक्स रेवोल्यूशंस के अंदर कितना एंगल कवर हो जाएगा, हम सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, six multiplied by two pi, this is equal to twelve pi. तो हमारे पास क्या आ गया कि जो व्हील है वो सिक्स रेवोल्यूशंस के अंदर ट्वेल्व पाई रेडियंस का एंगल कवर करती है। अब हमने यहाँ पे ऊपर निकाला था कि जो सिक्स रेवोल्यूशंस है वो कितनी देर में कंप्लीट करती है, वन सेकंड में। तो यानी कि वन सेकंड में सिक्स रेवोल्यूशंस होते हैं और सिक्स रेवोल्यूशंस में कितना एंगल होता है, ट्वेल्व पाई। तो यानी कि हम कह सकते हैं कि वन सेकंड के अंदर व्हील ट्वेल्व पाई रेडियंस का एंगल कवर करती है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन के अंदर यही पूछा गया था कि व्हील वन सेकंड में कितना रेडियन एंगल कवर करती है। तो वन सेकंड के अंदर वो सिक्स रेवोल्यूशंस करती है और सिक्स रेवोल्यूशन का मतलब कि वो ट्वेल्व पाई एंगल से टर्न होती है। तो twelve pi radian is the answer. Next is question number four, find the degree measure of the angle subtended at the centre of a circle of radius 100 centimeter by an arc of length 22 centimeter. तो स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन में हमें क्या-क्या गिवन है, एक सर्कल है जिसका रेडियस है 100 सेंटीमीटर और उस सर्कल की जो आर्क है उसकी जो लेंथ है वो क्या है, 22 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हमने एक सर्कल ड्रॉ कर लिया है और इसके अंदर हमने एक आर्क ले ली है ए बी। ए बी क्या है, एक आर्क ले ली है हमने इस सर्कल की और ये जो आर्क है उसकी जो लेंथ है वो गिवन है 22 सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पे लिख देंगे 22 centimetre. This is the length of A B which is given in the question. और क्या गिवन है इस क्वेश्चन में हमें, radius of the circle is 100 centimetre, therefore O A is equal to 100 centimetre. तो हम यहाँ पे लिख देंगे 100 और ओ बी भी क्या है, रेडियस है, तो ओ बी की लेंथ के ऊपर भी हम लिख देंगे 100। अब हम देखते हैं कि हमें निकालना क्या है इस क्वेश्चन के अंदर। क्या निकालना है, find the degree measure of the angle subtended at the centre of a circle. तो यानी कि जो ये आर्क है हमारी, वो जो एंगल सबस्टेंड करती है सेंटर पर, यानी कि जो ये वाला एंगल है, ये वाला जो एंगल है, हमें ये निकालना है। सो इस वाले एंगल को हम मान लेते हैं theta, let this angle be theta. तो हमें थीटा की वैल्यू निकालनी है, पर कौन सी यूनिट्स में निकालनी है, डिग्री मेजर, यानी कि हमें थीटा निकालना है डिग्रीज में।
तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को करने के लिए हम अपना फॉर्मूला लिख लेंगे। वो क्या होता है, theta is equal to L by R, where theta is a angle in radians. ये जो थीटा होता है वो हमेशा रेडियंस में ही होता है, और जो एल है वो क्या है, लेंथ ऑफ आर्क, और जो लेंथ ऑफ आर्क है वो हमें गिवन है 22 सेंटीमीटर। तो एल की जगह पे हम क्या लिख देंगे, 22, then divided by R. R भी हमें गिवन है, वो क्या है, 100 सेंटीमीटर, तो आर की जगह पे हम लिख देंगे 100। इसके बाद हम सारी वैल्यूज लिख देंगे इस फॉर्मूले के अंदर। तो हमारा जो थीटा है वो क्या आ जाएगा, theta is equal to L, L is 22 divided by radius which is 100। So theta क्या आ गया हमारा, 22 बाय 100 रेडियंस, क्योंकि इस फॉर्मूले में जो थीटा होता है वो हमेशा रेडियंस की यूनिट्स में होता है। बट क्वेश्चन के अंदर हमें जो थीटा चाहिए वो किस में चाहिए, डिग्रीज में चाहिए। तो रेडियंस को डिग्रीज में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है जो हमने 3.1 की इंट्रोडक्शन वीडियो में पढ़ा था। वो फॉर्मूला क्या होता है, degree measure is equal to 180 divided by pi then multiply by radian measure. तो इस फॉर्मूले के अंदर हम रेडियन मेजर की जगह पे क्या लिख देंगे, 22 बाय 100, और जब हम 22 बाय 100 को 180 बाय पाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा डिग्री मेजर में। तो नेक्स्ट हम क्या करेंगे, रेडियन की जगह पे हम लिख देंगे 22 बाय 100। तो यहाँ पर हम लिख देंगे 22 बाय 100। अब इस क्वेश्चन के अंदर हमें गिवन है कि पाई की वैल्यू हमें 22 बाय 7 यूज़ करनी है। तो नेक्स्ट हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो ये पाई है इसकी जगह पे हम लिख देंगे 22 by 7। So this will be further equal to 180 divided by 22 by 7। तो 7 क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई में ऊपर हम लिख सकते हैं ऐसे, then multiplied by 22 divided by 100। तो अब ये 22 से 22 कैंसिल आउट हो जाएगा, एक ज़ीरो से हम एक ज़ीरो ये कैंसिल आउट कर देते हैं। तो हमारे पास न्यूमरेटर में क्या आ गया, 18 multiplied by 7। So this is equal to 126 then divided by this 10। So this is degree. तो हमारे पास क्या आ गया, theta is equal to 126 divided by 10 degree. अब ये जो आंसर है हमारा जो डिग्रीज के अंदर है वो क्या है, वो फ्रैक्शन के अंदर आया है। हमने क्वेश्चन नंबर 2 में भी देखा था कि जब भी हमारे पास कोई डिग्री मेजर फ्रैक्शन में आता है तो हम अपना आंसर फ्रैक्शन में नहीं छोड़ते, हम क्या करते हैं उसे फर्दर मिनट्स और सेकंड में कन्वर्ट करते हैं। तो उसको कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, जो ये इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है उसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में लिखना होता है। तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले 126 को डिवाइड करेंगे 10 से। सो 10 वन ज़ा 10, देन यहाँ पे 2 आ गया, देन 6, देन टेन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी और सिक्स हमारा रिमाइंडर हो जाएगा। तो one twenty six by ten degree को हम फर्दर कैसे लिख सकते हैं? This twelve then six divided by ten, so it will be six divided by ten degree. So one twenty six by ten degree को हम फर्दर लिख सकते हैं twelve six by ten degree. So this can be written as twelve degree then six by ten degree. अब ये जो डिग्री है ये क्या है, फ्रैक्शन में नहीं है, तो हम इसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, इसको सिर्फ एज इट इज़ लिखते जाएंगे। अब जो फ्रैक्शनल पार्ट है वो क्या है, सिक्स बाय टेन डिग्री। तो अब हम क्या करेंगे, जो ये सिक्स बाय टेन डिग्री है इसको हम मिनट्स में कन्वर्ट करेंगे। अब हमें पता है कि जो वन डिग्री है वो सिक्सटी मिनट्स के इक्वल होती है, तो सिक्स बाय टेन डिग्री कितने मिनट्स के इक्वल हो जाएगी, हम क्या करेंगे सिक्स बाय टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे। So this is equal to 36 minutes. So therefore we can write this as, this is further equal to 12 degree और सिक्स बाय टेन डिग्री किसके इक्वल आया है, थर्टी सिक्स मिनट्स के इक्वल। तो यहाँ पे हम लिख देंगे थर्टी सिक्स मिनट। देयरफॉर जो हमारा डिग्री मेजर था वो किसके इक्वल आ गया, ट्वेल्व डिग्री थर्टी सिक्स मिनट्स। तो जो हमारा आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ट्वेल्व डिग्री थर्टी सिक्स मिनट्स। ये हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा, ट्वेल्व डिग्री थर्टी सिक्स मिनट।
तो इसी के साथ क्वेश्चन नंबर फोर ख़त्म होता है। आई होप कि आपको दोनों questions, question number three and question number four अच्छे से समझ में आ गए होंगे। और अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट या ईमेल करके पूछ सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी then please like, comment, share and subscribe my YouTube channel. Thank you.